आदाब नाजरीन, मैं शिलपाप सबका इस्तक्बाल करती हुए NCERT के लाइफ फोन इन कारेक्रम में सर सेद एहमद खां एक सिक्षक, एक समात सुधारक और साथ ही एक राजनितिग्य थे और इसके लावा सर सेद एहमद खां आधूनिक सिक्षा की शुरुवात भी भारत में की थी और हमारा आज का मौजू भी इन्ही से जुड़ा हुआ है आज हम बात करने वाले हैं सर सेद का बच्पन कक्षा दस्वी के लिए और हमारे साथ उपस्तित है प्रोफेसर मौ अजब मोदिन NCRT के भाषा सिक्षा विभाग से आपका स्वागत है सर शुक्रिया और अगर दर्शकों अगर आपके कुछ प्रशन हुआ हमारे आज के टॉपिक से जुड़े हुए तो आप हमें संपर्प कर सकते हैं हमारे टोल प्री नंबर्स पर नंबर है 1800 111265 अत्वा 1800 12199 साथ ही आप अपने प्रशन भेज सकते हैं हमारे ओफिशल एमिल आईडी ciet.kishormanj at the rate gmail.com साथ ही हमारा ये सेशन आप देख रहे हैं हमारे ओफिशल योट्यूब चैनल NCRT ओफिशल पर भी वहाँ भी कॉमेंट कर अपने प्रशन हम तक पहुचा सकते हैं सर जैसे कि आज का हमारा विशे है सर सीद का बचपन तो इस पार्ट के बारे में हमें थोड़ा सा बताएं और इस ये सेशन के अंत में बच्चे क्या क्या चीज़े सीख पाएंगे वो भी थोड़ा से समझाएं तो ये सरसियत का बच्पन उनकी एक सवाने उमरी है यादि बाइोग्रेफी जो मौलाना अलताफ। अर उसका एक हिस्दा लिए गया है सरसीयत का बच्पन जहहां उन्होंने पेशकिया हयात जावज में उस हिसे को लेकर यह इन्तफाब में शामिल किया गया है, ये नवाय और्दू धस्मी जमातिक किताब में शामिल है, और इसके लिखने वाले मौला अलताफ हुसनहाली है. लेकिन खास खास वाकिया का इंतिखाब किया गया है जैसे उसमें उनके उनकी शक्सिएट पर उनके खांदान का और नसल का कियासरा तरह उसको लिया गया है फिर उनकी पैदाएश ली गई है कि जब वो पैदा हुए तो किस तरह के थे वो कभी थे तोवाना थे और तंदूर मेहनत का जदबा था लगन थी जगर फिकर करते तो तो लगाता रागे बढ़ते रहें और इस तरह उनकी शक्सित जो है पूरी बहुत तवाना नज़र आती जिसको फिर हम आगे और तफिलते पेश करेंगे जब सबसे यह असर आपने बताया है यह पार्ट एक तरह की बायोग्राफिय होती क्या है? में उनके साथ सो जो अहम वाकियात हुई है उनका इंतकाब किया गया है उनको कलंबन किया या किया गया लिखा गया है यानि किसी ऐसे शक्सियत की सवाने अमरी लिखी जाती है जिसको जिन्दगी में कोई बहुत बड़ा काम किया हो किसी भी फिल्ड में हो सियासी फिल्ड हो माशी हो माचरती हो अदबी हो साइनसी फिल्ट यानि किसी भी फिल्ट में कोई बहुत आहम और नमाजा काम कोई बहुत बड़ा काम किया हो तो आम तो लोग उनकी सवाने अमरी लिखते हैं कभी कभी मुसनिफ खुद अपने हालाती जिंदेगे खलमन करता है लिखता है तो उ उसके ज़्यादबात और ताफ्रात का जादा दखल होता है तो इस तरह हम देखते हैं सवाज अमरी जो होती है वो खुदनविश्ट भी है एक तरह से और लेकिन सवाने अमरी दूसरे लोग लिखते हैं मुसनिफ जो है हीरो की तो हीरो की जो वह अगर दूसरा लिखता तो वो बायोग्रेफी हैं अगर कोई मुसनिफ खुद लिखे तो आइटो बायोग्रेफी या अगर अगर अपने बारे में अपने ताफ्रात के ज़्यादा दिल्चस्पी के साथ करना चाहता है तो वो आप भी आप भी तीक है लाते हूं तो इसकी अगर हम देखिए इसके कई खुबिया है सब खुबिय तो एक यह है कि किसी एहम आदमी की होती है जितने जिन्दगें कोई बड़ा काम किया उसके आहलात का लंबन की जाए लेकिन कोई जरूर नहीं कि शुरूर से लेकि आखिर तक तक तमाम वाकिया जाएं बलकि जिन्दगे में उसने कौन से ऐसे का किया है जिसका समाज प्लगों प्लव तो ग बेसर हो रहा है लोग उससे मौटिवेट हो रहे हूं ना कि पूरी भर्मार तो वहारी बहर कम लिग द ढघिए है है तो वागियाट का एक वंकाराना इंतखाब होता है उन होके साथ पpelेसाद का कोई है कि इस में हालात ये देहमत खाँ अठारस सत्तरा में पैदा हुए और अठारस अठावे में उनका इंतकाल हुआ तो इस तरह गोजा पूरी एक सधी पर उनकी कारकरदेगी हावी है और वो सधी पूरी जो है उनने इसमी सधी हमारे में यहां देखिए तो हिंदुस्तान में उसकी एक बड़ी यहमत है बहुत सारी उतल पूतल होते लिए स्यासिय इतबार से महाशिय इतबार से अठारह सतावन की पहली नाकाम जंग आजादे भी हुए आजादी के लड़ाई भी शुरू हुए एक तहजीब खत्म हो रही थी दूसरी तहजीब आ रही थी तो एक जो कश्मकस जा रही है का सेथे साधे अंदाद में जो मुसनिफ ने जो समझा उसको कर दिया लिग दिया लेकिन अब थोड़ा सा टेरेंड बदल गया है रुजहान तब्दील हो गया समानी अमरे लिखने का अब उसको जदीद में नफियात की रोशनी में भी देखते हैं साइक साइकी में जो ह प्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक समाज से माहौल स्याख्वि surpris कर लेता ह। उसकी आदद बन जाती हैं। लेकिन एक चीछ जिबने होती है। जो पाइदाशी तरु पर फ fet Celebris course को मिली होती है। तो वह मौरूसी भी होती है। औह नसली भी होतीा है। खांदान से चलती रहती है। तो वो बी यहां तेजीबी, समाजी, आदवी, सुरुतवाल वग़रा सारी, उसमें तो आ जाती है रिधानी अमरी यदाद उसका खांदान बीया है तो उन दोनों चीज़ों को शामिल होना चाहिए नई समाने अमरी या नए अंदाद जो कहता है कि आप हीरो के दोनों पहलों को लेज़े लेकिन दोनों पहलों को लेने का मतलब यह नहीं कि उसके तारीक पहलों को या कम रोशन पहलिएं को बहुत जादा बुराई के चरफ ले जाएं बलकि ये देखना है कि उस के कम तारीक पहलों तो उसके अच्छाई़ों पर क्या आफर पड़ता है ये देखना है यानि हमें ना तो हमें हीरों से दिल्चस्पी होनी चाहिए अपने उससे हमदर्दी होन चाहिए यानि अगर कोई हमारा जानने वालत कि इसके हम लिख रहे हैं तो यह लिए कि हम उसकी बेजा हैमायत करें!」 ऐसे जाइस दिल्चा cuál तो मुगाना है उसका नाम उसका तो से दो खास सवानी ओमरोह के एक तो बाहरी भरकम नहीं नहीं कि बहुत जादा मौन्टी हो जाए लोग देखके उसको घबला जाएगा पढ़ने के वक्त नहीं मौका नहीं दूसरे बहुत तफ्सील में नहीं नहीं मुक्तसर हो अच्छे चाह खास खास वाकियात को लिया जाएं तो इस तरह से हम देखते हैं कि समाने उम्री की बहुत सार तक हो सकते हैं जो हैं उस शक्सियत को पढ़ने के बाद दूसरा पहलू यह थे में मौरल वैलूस कहाँ कहां देगई हैं मौरल वैलूस से हम अपनी जिंदगे में ना पढ़ने लोग किस तरह से मतासर हो सकते हैं किस तरह सको आए ख fine कर सकTे हैं समाज में एक अच्छा होता है यह रिफार्म की हैसे से कि कहा कहा रिफार्म नज़र आता है तो इस तरह हम देखते हैं सरस्यथ कि समाने उम्रे जो हईा ते जावेज उसको लिखा है उसमें यह तीनों पहलु नज़र आ रहे हुनका इसलाही भी है moral values भी आनि अखलाकी पहलो भी और इसलाही पहलो भी तरसियत बहुत बड़े reformat थे उन्होंने education भी reform किया social reform भी थे जो है तो इस तरह एक समाने उम्रे कि यह यह खूबिया है असर यहां पर एक दो बच्चों ने यह पूछा है आपने बात करी बायोग्राफिक ही जो एक balance होना चाहिए और अभी आपने बताया कि अज़ादा detail नहीं होना चाहिए it has to be balanced इसमें अच्छाई बुराई दोनों होनी चाहिए जो किरदार है लेकिन उनका प्रश्ण यह है कि सर अगर detail बाते नहीं लिखी जाएगी तो उस समय में क्या चीज़े हुई वो हमें पता नहीं लगेगी समाज में क्या चीज़े बदलाव हो रही थी वो भी हमें पता नहीं लगेगी तो यह दोनों बातें जो कहीं जो एहम वाकियात में आते हैं क्या बदला हुआ समाज में क्या तब्देली हुए च्छी बात हैं यहां मुफसल यह भारी भरकम से मुराद यह कि यह नहीं कि सुबों से शाम तक हर वाकिय को खलम बन के जा कब सोकर उटे कब खाना खाया कब नाश्टा गया कब कपड़ा तब्देल किया तो यह वाकिय में किसी दिन कोई खास वाकिया तो लोगों से मिलने का कोई हैपनी हो गई कुछ बात हो गई कोई वाकिया कोई जलसा हुआ किसी मजलिस में गया कांफरेंस में गया तो उस कांफरेंस की रुदाद ही क्या तो यह आहम वाकिया आते हैं आहम वाकिया हुए नहीं याता कि हम कब सबीवाल बातं में अगर जिक्र करेंगा तो रात कुछ सोते यह कह सकते हैं जल्दी बोगते थे जो है अपना काम काम वक्पेर करते थे अपना काम जादा तरह अपने हाथ से करते दोथनों को तकलीप नहीं देखते थे जिए यह सक्षियत के पहलों तो यह एक जो राइटर होता है मुसनिफ जो होता है यानि बायोग्रेफर उसका यह फर्द बनता है कि किन वाकियात को ले किन वाकियात से समाज में एक अच्छा पैगाम जा सकता है लोग मूटिवेस हो सकते हैं हर वाकिय को कलम बन करना जरूरी नहीं है यहां पर एक और प्रशन लेना चाहूंगी और्मी जी का प्रशन है वो पूछना चाह रही है कि इस पार्ट को इस पर्टिकुलर्ली दसवी कक्षा इस स्टेज में क्यों शामिल किया गया किस मकसद से शामिल किया गया इस अच्छा सवाल है यह जाहिर बात है कि देखिए बायोग्रेफिज जो होती है उसमें जबान का बहुत बड़ा मुझा होता है और हमारा अदब जो शुरू होता है नवी से लेके बरहावी तक हम शुरू हुए उसके पहले जो है पहले से लेके आटमी जमाद तक जो किताब यह बनती है वो ज्यादातर जबान के फंक्शनल कर सकते हैं लेकिन नौदस ग्यारा बारें बाकादा अदब की तद्रीश शामिल हो जाती है तो यह सवाने अमरी अदब की बाकादा एक शाख है एक लिक्टेरी सिंफ है और चुकि बहुत एहम सवाने निगार वुर्दू के सबसे पहले सवाने निगार मुलाना अलताफु रसान हाली है उन्होंने तीन सावले अमरिया लीकिए हैत साधी, यादगार गालिब और हैत जावैज तो कहीं नकई हमें उन लटेडिय असनाफ को भी हैं इन्टो जोज्स करना है और उस लेक्टेरी असनाफ जोने अदबी सिंफ क क्या खातबात ये उसका भी तारूब करा करना है और उसमें कौन से नमाया काम हुई जिए उनको भी शामिल करना है तो हम इस सताब ना तो सरस्यद को बहुत फरामोश कर सकते हैं ना तो हाली को हाली पहले हमारे बायोगे रेफरेंस समाने निगाग और सरस्यद एक ऐसी शक्सियत हो जो पूरी हाविन ना सिर्फ उन्न और ऐसे लोगों की सवाले उमरी पढ़ने के बाद हमें खुद मोटिवेशन मिलता है हम खुद कोई ने बड़ा काम करने की कोशिश कर सकते हैं इस वज़े से इसको शामिल किया गया है तो सर आप क्यो ना इस पार्ट के जो राइटर है उनके बारी में भी हमें थोड़ा सम हो गया बड़ी तंगदस्ती थी घर पर जो है जायरत बात इनकी तालीम को कोई माकूल इंतजाम नहीं हो सका पढ़ने लिखने का बहुत शोक्ता लेकिन कोई माकूल इंतजाम नहीं हुआ और इस पर सुने पर सुआगा यह हुआ कि सत्रा साल की उमरे में इनकी शादी हो ग पर रहे मुलादमत का भी जिम्त मतला था लेकिन बड़ी तंगदस्ती जी लेकिन हिम्मत से काम लिए और माकादा पढ़ते रही जो है वहां से जब परेशानी से वो गुदरते रहे जाओ मस्जिद में इसी दोरान हिसार है मैं एक्ठारा तो छपन में हिसार में डिप्टि पढ़ाते रहे तो तकरीबन साथ आग साई टूशन पढ़ा जा उससे भी इनके कुछ तंगदस्ती दूर ही और फिर तकरीबन चार साल तक ये पंजाब बुक डिपो में मुलाजिम हो गये वहां अंग्रेजी से उर्दू में जो किताबें तर्जमा होती तो उसकी तस्यान इसला का काम ये करते थे अंग्रेजी से उर्दू में तर्जमाए किताबों को देखते देखते इनके अंदर खुद अंग्रेजी से दिल्चस्टी पैदा हुई और अंग्रेजी से वाकित भी इनकी बढ़ी जो है फिर वहां से आगए देहली के अंगलो अर्बी की स्कूल बहुत मश्यूरी स्कूल है वहां ये मदर्डिस होगे पढ़ाने लगें अभी यहां पढ़ाई रहते हैं कि रियासत हैदराबाद ने इनको एक्षारा सो सटाथी में बुलाकर बहुत मामुली सा वजीफा दे दिया अब वजीफा देने से इनको जो तंग दस्ती थी वो ख पढ़ने लिखने के बहुत शोग था बहुत बड़े आलिम थे और इसी वजह सो नेश्टो दे में दो में सरकार के तरफ इनको शम्चुल उल्मा का खिताब मिला जो हैं शम्चुल उल्मा शम्च कहते हैं सूरज को उल्मा आलिम की जमाह यानि आलिमों का सूरज यानि साथ तोर से गदल से इनको बहुत अच्छी गदले का ही इनका दीवान भी मौझूद है और सबसे हम चीजिए मिर्जा गालिब के भी शागिर्द रहे हैं उनके साथ साथ ने मिर्जा गालिब के शागिर्द रहें और मिर्जा गालिब की जो समाने अमरे लिखी है यादगा तो उनका ख्यालाँ से बहुत मतासिए थे उनके साथ वाबस्ता हो गे, जो उनके रफीकों में शामिल हो गए, तो उनके साथ साथ बहुत सारा काम करते रहे, और इनके जो किताबे हैं, पहली किताब मजाल सुन निशा है, सरस्येत की तहरीक में गर्ड़ से एजुकेशन को य मुझकिल हो जाएगी है. तो उन्होंने इस पहले को नजर अंदास कर दिया था ऐसा नहीं कि उतकी तालिम नहीं चाहते थे लेकिं धीरे धीरे करना चाहते थे. लेकिन उनके साथी में दो लोग ऐसे थे खाली ने मजालिस सुने सा लेकिन और डिक्टर नजीर रहमत ने जो है जो पहले उर्दू के पहले नाविल लिगा रहे हैं उन्हों ने नाविलों के जरीए और उतनों की तालिम के तरफ तरफ तो इस तरह इनकी ये किताब बहुत हैं इसके अलावा इनका मुकदमा शेयर शेयरी इनकी जो शेयरी किताब थी प्रिफेस से शाय किया जाने लगा और उसको मुकदमा शेरो शायरी उसका नाम रखा जो है तो यह बहुत अहीं किताब हैं इसके अलावा हिनों ने एक लिखी मुसद्द से हाली सरसेद कुंकि इसला चाहते थे समाज में की चाहते थे तालीम के जरीए चाहते थे तो उन्हों ने कहा कि कोई ऐसा शायर हो जो हमारी को बेदार कर सके बेदारी ला सके अवेर कर सके जो है तो यह सरसे यह चाहते थे वह हलांकि वह को शायर थे लेकिन वह इस काम को नहीं कर सकते थे और उन्हों ने यह सोचा कि शायरी दोगों के दिलों पर ज़्यादा असर करती है लोगों के से उसको मुसद्दस कहा गया है तो यह मुसद्दस से हाली इतनी मकबूल हुई और इतनी काम्याब हुई कि सरसीयर जिसको इस पर बहुत फक्र करते थे बलकि उन्हों यहां तक कहा सरसीयर ने कि अगर खुदा क्यामत के दिन मुझसे पूछेगा तुम दुनिया से क्या लाए तो इसकी है इसके अलावा जो है coupling को यह साक्म ने पहले भी वजात की कि यह पहले बायोग्य। वह पहले सवाले निगार ही हुदु到 के और तीन स म्वाले जिया unreli ज़िछ लगा सिर्भारणा किया विया लह भी की। समय की व्योगों की सारी लोगों को पारिज करने वाले चुक्त बहुत बड़ा एंकलाव लाई east्हीं। है जी सर आपने ये तो बता दिया कि अलताफ जी ने सर सयद पर बायोग्राफी क्यों लिखी यहां पर रुबीना जी का प्रश्ण है कि अलताफ जी ने उनकी बच्छपन जो ये सिर्फ पर्टिकुलर उमर को ही क्यों कंसिडर किया ने निए देखिए उनका ये नज़रिया सही नहीं है हमने पहले वदाहत कर देते हैं कि उनकी बायोग्राफी बहुत जखीम है तकरीबन पांच्छे सबस्काद में हैं लेकिन साइड से बाद है कि निसाब में सारी चीज़ तो नहीं आ सकते हैं हमने एक इंतखाब किया है तो सेलेक्शन किया सरस्येद यह बच्मन का स्सेलेक्शन इसलिए हुआ कि यह बच्चे पढ़ रहे हैं अबी घराच कि आए अश्य लेकिन यह इस इंतखाब इतलिया कि ताकि इसके दूसरे वो लोग मुटिवेट हो सके कि बच्चे इससे मुटिवेट पड़ सके मन्ना तो उनकी पूरी किताब है पुरी किताब निकाले है आते जावे तो पड़े तो अंदादा हुआ को उन्हों सरस्यद के किन वाकिया गया है जाइद बात है कि इसकी जादा जरुवत नहीं होती किताब में बहुत सारे लोगों को शामिल करना होता है तो इस वज़े से हैं तो अब सरस्यद का बच्च्पन का जो सबक है आप इसको देखिए जो भी हो चुकी अब इस सवाने अम्रे के सवाने अब देखिए य जिस पर हमने गुस्तों को कर ली है अब यह सरस्यद का बच्च्पन असल सबक शुरू होता है यह च्छे साथ सफों पर है तब मिलाके तो इसमें पहला जो है वो मौरूसी और नस्री इसरात पर है उसके बाद फिर माँ इसके कवीट और तंद्रूस पैदा विदे किस करना जो है कि हम उसको पर सकते हैं ताकि बच्छों लोगं हमारे नाजर्यों को यह का कहा कहा कितनी कितनी फिक्ती दिल्च्टीं चब्सेद की है कर दी वो तब पांच बरस की उम्र जब इनके थी उनके घर में एक मुलादमा थी उनके खानदान की थी मुलादमा नोकरानी थी जो है इनके खिदमत करती थी खातोर से सरस्यद के खिदमत करती थी और किसी वज़े से उसका इंतकाल हो गया तो सरस्यद के बारे में सरस्यद का ख्याल उसके बारे में सुनिये केसा अंदार से लिखा है कि पांच बरस की उम्र है और किस तरह अपनी मुलादमा से उनके क्या दिल्चस्पी थी केतनी उससे वाब मुस्सगी थी मुझे खोब याद है मा बीबी मन्ने से चंद गणटे पहले फालसे का शर्बत मुझको पिला रही थी जब वो मर गई तो मुझे उसके मनने का नहाच रंज हुआ मेरी वालदा ने मुझे समझाया कि वो खुदा के पास गई है बहुत अच्छे मकान में रहती है बहुत से नौकर चाकर उसके खिदमत करते हैं और उसकी बहुत आराम से गुजरती है तुम कुछ रंज मत करो मुझे को उनके कहने से पूरा यकीन था कि फिल वाके ऐसा ही है मुद्द तक हर जम्रात को उसकी फातिहा हुआ करती थी और किसी मुझे उसके मुझे यकीन था कि ये सब खाना मा बीबी के पास पहुच जाता है उसने मरते वक्त कहा कि मेरा तमाम जेवर सयद कहा यानि सयद था का मगर मेरी वालदा उसको खेरात में देना चाहती थी एक जिन उन्हों ने मुझे से पूचा कि अगर तुम कहो तो ये गहना मा बीबी के पास भेज़ दूँ मैंने का अहां भेदो वालदा ने वो सब गहना मुक्तलित तरह से खेरात में दे दिया तो खेरात में देने मतलब यह कि जो जरुद मन तो उनको दे दिया इसका मतलब वो चीज उन तक पहुची जिसके नाम से दिया जाता है को उसको पहुच जाती है तो आप यह देखिए किस तरह से उन्हों ने सरस्यद के बच्पन की महसूमियत को सादगी को किस तरह से प्रेश किया है और इस सवानी उमरी के एक बड़ी खुबी यह है कि सरस्यद के बच्पन का जो खात तोर से हाली ने जो कुछ लिखा है और लिखने के बाद उसके बयान को तम उसके ताइद के लिए यह उसकी हमायाद के लिए सरस्यद का कौन ही नकल किया है तो इस तरह से होता किया है कि समानी उमरी ज्यादा जो है आठेंटिक हो जाती है ऐसा नहीं कि बाईउगरेफन अपने तरह तरह दिया हो सरस्यद का बयान यहां नकल कर दिया तो वह ज्यादा दिल्चत्पी भी हो गए और यह भी हो गए इस तरह खेल कोड में उनका किस तर लड़कों के साथ उनका खेलना नहीं होता था जैक तरह से किसी तरह पावंदी थी बलकि घर के खानदान में ही 15-20 लड़के बच्चे थे इसे इनकी हम उमर जो वह सब आपत में खेला करते थे तो खेल हो जाता बहुत मुक्तरीब तरह के खेलते जो है लेकिन उनका बयान देखिये किया है वो जो है किस तरह खेलते तो वो सब तो आगया कौन-कौन खेलते उसका भी जिक्र है उनका बयान है कि बावजूद इसकदर आजादी के बश्पन में मुझे तनहा बाहर जाने के अजाज़त ना थी यानि उन पर निगरानी भी है और आजादी भी है यह था कि आप जिस तरह खेल चाहो जो चे खेल चाहो उसको खेलो लेकिन सब के सामने खेलो छुब चुब चुबा कर मत खेलो तो उसके बारे में कहते हैं कि बावजूद इसकदर आजादी के बश्पन में मुझे तनह बाहर जाने की अजाज़त ना थी जब मेरी वालदा ने जुदा हवेली बनाई और वहां आ रहीं तो बावजूद ये कि उस हवेली में और नाना साहब की हवेली में सिर्फ एक सड़क के दर्मियान थी जब कभी मैं उनकी हवेली में जाता तो एक आदमी मेरे साथ जाता था इसलिए बच्पन में मुझे घर से बाहर जाने और आम सोबतों में बैठने या आवारा फिनने का बिल्कुल इत्फाक नहीं वा यह इस तरह सुनवे पावंदी भी थी आजादी के साथ साथ निगरानी जून की थी कि अगर आम लोगों से मिल जू जाएगा आम बच्छों से मिल जाए तो उनका जो कारियर इस तरह से बना है वह कि इसी तरह आप लेटियों कि एक बहुत दिल्चस्थ खाना ने जब उनका खाने का वक्त होता था तो किस तरह जो हमारी यहां तेहदी भी सिखाती है और दस्तर खान के आड़ाव होते हैं जब खाने की मेद पर बैखते हैं अब तो मेद पहले दस्तर खान बिशा करता था है जो है लोग चार उतरब लोग बैच्टे थे बीच में खाना होता है तो इस तरह देखिए उसका बड़ा दिल्चसम नक्षा उन्होंने खीचा है और खुड सरस्यत के जबान में यह बाद के लिखी हाली ने तो सरस्यत का कॉल शुरू होता है मेरे नाना सुबो का खाना अं सर्खान बिचता था बेटे बेटियां पोते पोतियां नवासे नवासियां और बेटों की बीवियां सब उनके साथ खाना खाते थे बच्चों के आगे खाली रिकावियां होती थी नाना साहब हर एक से पूछते थी कौन सी चीज़ खाओगे जो कुछ वो बताता वही से उसी रहकावी में ग्डाल देते थे तमाम बच्चे बहुत अदब और सफाईस उनके साथ खाना खाते थे सबको ख्याल लहता था कि कोई चीज़ गिरने ना पाए हाथ खाने में ज्यादा ना भरे और नवाला चबाने की आवाद मुर से ना निकले रात का खाना वो बाह सफेज चानी पर लग जाता था तो नहायद नाराज होते थे रोशनाई वगयरा का धबा किसी के कपड़े पर होता था तो उससे भी नाखुश होते थे शाम को चिराग जलने के बाद उनके पोते और नवासे जो मकतब में पढ़ते थे और जिनमें से एक मैं भी था उनको स सबसेज ना ने चाते थे जिसका सबक अच्छा होता उसको किसी कियमें की उंदा मिठाई मिलती और जिसको याद ना होता उसको कुछ ना देते हैं और गोड़क देते हैं आप में देखा ये सबक इंवत बाज कि अतना धिल्शा мужा था एंथ हमारी तहसीजीब इस जाहिर हो रही है और तहजीब के साथ साथ यह कलब तमद्दून का भी आता है निसी विलाइडेशन जी आप खाना बैटो ही है भी लोगों ने बड़ों ने श्रूर नहीं किया छोड़के खाने लगे या तैजी से खाने लगे या सालन में हाथ बहुत जादा डूबा रहे है तो वो भी एक बैद भी है रिखाने का निया खाते वक्त मूझ से आवाज आ रहे है नवाला चबाने की तो यह सब सिविलाइडेशन किस तरह तर्वियत की जाती थी यह बहुत अहम है उसका पहली जो है सिर एक शब्द था रिकाबी रिकाबी क्या रिकाबी कहते हैं तश्टरी को पलेट को अब यह सब पहले बोले जाते थे अब नहीं बोले जालते हैं यह सब हमारी तहजीब के इस पर भी कुछ काम करने की जरूए थे जो है ताकि लोग याद रखें दस्तरफान लोग कहना भूल गया बिशाना भूल गया अब मेश पोश आ गया या तो उसको डानिंग केवल पर जो जो वो डानिंग केवल कवर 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 तो चीज़े तम जब तम तहजीब बदलती तो बहुत सारे अलफाद नहीं आते हैं बदलती रहती हैं बहुत सारी चीज़ जाती तो आपने इसी तरह देखिए एक तैरा की सीखना का शौक था सरसीयत को जो है और उनके वाली साब खुद सिखाते थे और कैसे तो वह भी एक्तवाद बहुत दिल्चस्पा जो है तो अगर हम उसको भी देख लेते हैं जरा सा कि तैरा की अब सरसीयत का खुद ही गोल नकल किय है यहां पर उन्हें हाली ने मैं ने और बड़े भाई ने अपने वाली से तैरना सीखा था एक जमाना तो वह था कि एक तरफ दिल्च के मशहूर तैराक मौलवी अलीम उल्ला का गोल होता था जिन में मिर्जा मुगल और मिर्जा टिफल बहुत सरबर आबरुदा नामी थे और दूसरी तरफ हमारे वालिद के साथ सो सवा सो शागर्दों का गिरो होता था अब अन्दाजा कीज़े सो सवा सो शागर्दों का गिरो यह सब एक साथ दरिया में कूटते थे और मजनू के टीले से शेयक मौम्मत की बाहीं तक यह सारा गिरो तैरता जाता था फिर जब ह पात नवाव वहंत बख्ष खान के बाग के नीचे जमना बहती थी वहाँ से तैनना शुरू होता था मगरिब के वक्त सब तैराक जिनतुर मसाजिद में जमा हो जाते थे और मगरिब की नमाद जमाद से पढ़कर अपने अपने घर चले आते थे मैं इन जलसों में अक्सर शर माना जब की नहाए धूम धाम से तीरंदादी होती थी याद नहीं मगर जब दुबारत तीरंदादी का चर्चा हुआ वह बखूबी याद है उस जमाने में दरिया का जाना मौकुफ हो गया था जोहर की नमाद के बाद तीरंदादी शुरू होती थी नवाव फतहुल्दा बेक खान, नवाव सेदद बतुल्दा खान, नवाव इबराहीं मली खान और चंद शाहदादे और रईस और शौकीन इस जल्से में शरीख होते थे और नवाव शम्शुद्दीन खान रईस फिरौत पूर जर्का जब दिल्ली में होते थे तो वो भी आते थे मैंने भी उस मचली के जाए को कौन तेहर ना सिखाएं ये जल्सा बरसों तक रहा फिर मौकोफ हो जा तो तिर अंदादी काफी मेहनत से करते थे शोक से करते थे तो काप एच्छा निशाना था उनका इन सबको इसी तरह दिल्ली से साथ कोस्त के फासले पर एक गाउं है मोगलपूर तो कभी-कभी वहाँ जाला आप समने वाले के साथ जाते थे तो वहाँ एक लाई ये एक दबास अधर सर सययत के बारे में क्या ताशूर ये सरसायत कहते थे कि इस उम्र में गाव में जाकर रहना जंगल में फिरना उम्दा दोद और दही और ताजा ताजा घी और जाटनियों के हाथ की पक्यों ही बाजरी या मकई की रोकिया खाना नहायत ही मदा देता था तो अभी जो सवाल किया था कि सारी बातों को न लिखा तो एक बायोग्रेफर को मालूम किन चीजों से सवानी उम्री में बायोग्रेफियों दिल्चस्पी पैदा हो सकती है तो यह सब चीज़े तेहरा की है उनकी खाने के आदाब है या खेल कोदे किस तरह सुद्मिंग एक सरस्यद के वालिद के और इनके नाना के ख्वाजा फरीदुद्दीन के अंग्रेज़ों से मरासिम तो मुगल दर्बा में बड़े अच्छे मरासिम थे बाद उशा दफर से तो कभी कभी यह जाते तो अपने वालिद के साथ जाते थी बड़ा अच्छा एक्तबास से तो हम पांच पार्चा और तीन दकुम जवार का खिलत अता होता था मगर अखिर में जैसा के ओपर जिक्र किया गया उन्होंने दर्बार का जाना कम कर दिया था और अपना खिलत सरस्यद को बावजूद ये कि उनकी अमर कम थी दिल्वाना शुरू कर दिया था सरस्यद कहते थे कि एक बार खिलत मिलने की तारीक पर ऐसा इत्तफाक हुआ कि वालिद बहुत सवेरे उटकर चले गए और मैं बहुत दिन चड़े उठा हर शंद बहुत जल्ड गोड़े पर सवार होकर वहां पोचा मगर फिर भी देर हो गई जब लाल पर्दे के खरीब पहुचा तो कादे के मुआफिक अबल दर्बार में जाकर आदाब बजा लाने का वक्त नहीं रहा था डारोगा ने कहा कि बस अब खिलत पहन कर एकी दफ़ा दर्बार में जाना जब खिलत पहन कर मैंने दर्बार में जाना चाहा तो दर्बार बरखास हो चुका था और बाश्या तक्त पर सुट कर हवादार पर सवार हो चुके थे बादशार ने मुझे देकर वाली से जो उस वक्त हवादार के पासी थे कहा कि तुम्हारा बेटा है उन्होंने कहा हुदूर का खानाजाद बादशार चुपके हो रहे लोगों ने जाना कि बस अब महल में चले जाएंगे मगर जब तस्वीख खाने में पहुचे तो वहां ठेहर गए तस्वीख खाने में भी एक चबूतरा बना हुआ था जहां कभी कभी दर्बार किया कर देते चबूतरे पर बैट के जवार खाने के दारोगा को कश्टी जवार हादर कनने का हुख्म हुआ मैं भी वहां पहुँच गया बादशाह ने मुझे अपने सामने बुलाया और कमाल एनाय से मेरे दोनों हाथ पकड़ कर फरमाया कि देर को की हाजरी ने कहा अर्ज करो की तक्सिर हो गई यानी गलती हो गई मगर मैं चुपका खड़ा रहा जब हुदूर ने दोबारा पूछा तो मैंने अर्ज किया कि सो गया था बादशाह मुसकराए और फरमाया बहुत सवेरे उठा करो और हाथ छोड़ दिये लोगों ने कहा आदाब बजा लाओ मैं आदाब बजा लाया बादशाह ने जवाहरात की मामूली रख में अपने हाथ से पहनाई मैंने नदर दी और बादशाह उटकर खासी देर डोड़ी से महिन में चले गए तमाम दर्बारी मेरे वालिद को बादशाह की सिनायत पर मुबारक बाद मुबारक सलामत कहने लगे सरस्यद कहते थे कि उस दमाने में मेरे उमर आख नो बरस की होगी तकरीबान उनी जिनों में राजाराम मुहराज जो ब्रहमो समाज के बानी थे उनको अकबर शाह ने कलकत्ते से बुलाया था कि अदाफे पिंशन बादशाही के लिए उनको लंदन भेजा जाए चुनांचे वो बादशाह की तरफ से लंदन भेजे गए 1831 में वहां पहुचे सरस्यद ने लंदन जाने से पहले उनको मतादी दफ़ा दरबार शाही में जेखा था कि इसको राजाराम मुहरायकुम तो ये अक्तबास आपने दरबार में हाजिर होने के देखा वहां क्या आदाब्त है किस तरह होते जो लोग पैशादे दिन और इन्होंने माँ धोग नहीं बोला कि लोगों ने का ये वकाई तो गलती हो गई लेका उनों सच से बता दिया तो देर में सोकर उठाइद बज़े से देरी हो गए तो बाश्याद खुश्ची बात इनकी शक्सियत में सरस्यत की वह बहुत अहम पहलो है कि इनसान सचाई से कामरे सच बोले और लोगों को उसी राते पर चलने कोशित करें तो बाश्याद से जो इनके मरासिंत इनके खानदान से तो वह भी जाहिर होता है इनकी शक्सित भी जाहिर होती है और कि महां से क्या क्या सीखा है इनों नों उन सब कभी पता चलता जो है तो इस तरह सरस्येद पढ़ने के लिए बठाएगा तो इसको हमारे कहते हैं तक्रीब बिस्मिल्ला या बिस्मिल्ला की तक्रीब कभ आपने पढ़ना शुरू किया तो उसको बिस्मिल्ला की तक्रीब बिस्मिल्ला आपके कब शुरू ही तो आम सोर पर चार साल चार मैने पढ़िये तो यह खामोच रहे कुछ नहीं पढ़ सके तो फिर उन्हों ने शाह साब ने उनको मिठा के अपनी गौद में बेंखा लिया और कहा कि पढ़िये एकरा भी इसमें तो एकरा जो पहली वही कुरान की हुई जो पहली वही हुदूर से लिए पर नाजिल हुई थी उ और उसके बाद उनको सब के लिखा उनकी तालीम के बारे में ने आपक ही बहुत दिल्चस्पर सवानियों होने का यह हिस्सा उनक खुरान के पढ़ा और फारणी पढ़ा गुरिस्ता बॉस्ता बधा ने गयरू जो किताब थी और इनको एक खानदान में रियाजी पढ़ने पढ़ने का बहुत शुक्त बड़े माहिर थे लोग जो हैं तो इनको भी शुक था जो है इन्हों ने पढ़ा जो है इन्हों ने अपनी किताब आसारु सनाधेद लिखी है और जो दिल्ली की अमारुत का नक्षा खुछ जो है चरचड़ के देखा तो इसको मदद की तो इस तरह से सरस्यद की पूरी शक्ति इस तरह हम देखते हैं काफी मुझार्णी करें काफी फाल है कावी तो मुलाना अलताफ हुसान हाली ने सरस्यद की उन्हीं खोब्यों को बच्पन को लिखा है यहां पेश किया जिनके कौम को जरूए थे लोग समझे इसलाही पहलो क्या हो सकता है उसका मौटर पहलो क्या हो सकता है अखलाकी पहलो क्या हो सकता है और इसलाही पहलो क्या हो सकता है अब इसमें सरगर्मियों की बात के थी कि हम किस तरह की सरगर्मिया करा सकते हैं तो इस सबक में जो सरगर्मी है वो तो है जुमश के जो एक्सर हमें देखना है उनको याध समझना है और उनको अपनी जबान में इस्तिमाल करना है अंपनी जबान का मतलब बॉल्ट चालम में भी और तेहरीर चुर्पिंदी हम उसको इस्तिमाल कर सकते हैं हैं हम और जो मश्本शों का दिंड़ है उतनमे उस यह सब को करना है काम चलाओ यह तक वो सीख चुके थे जो बहुत सारे और नहीं सीख चुके थे बलकि अपनी बहुत सारी तहरियरों में अंग्रेजी अलफास का इस्तमाल भी किया है वो करते रहे हैं तो बच्चों से एक मश्क यह भी कराई जा सकते हैं कि इसमें सरसियत के जो उसलोप पर हम बात करते हैं इस्टाइल पेजिंग बात करते हैं करेंगे तो सरसियत के उसलोप का कैसा है वो हाली का उसलोप कैसा है कहां कहां अलफास कैसे است準備 Hisami निखने कर रहा सकते हों एक या भी हो तक है जिंजिन माकियात का भी हमा है तो अलग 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 वाकिया को ले करे चा सकती है उसके बताए जा जा सकता हुजर कि ब्दाद करें कि ऐसी के बात कहले है कि उससे क여 ऐसरब में होता है और उनु मांऀदियों को अपनी जवार में हम किस तरह बयां कर सकते हैं किस तरह लिख सकते हैं भी आन लेगे लिए ने करना नदोनों चूंकि इस सब्सक्राइब बहुंताइब जबान का बहुत रचाहँा अच्छाह implicit तालिपीद्मों को और जबान को कितने सफ़ाई के साथ इस्तेमाल कर सकते इतना सबस्बाद से इस बहुत मदें मिलती है कि है पूरे सबक का खुलासाव अपनी से काया थाली collateral का पता चलता है तो कौन से वाइक किस खोबी का पता है उस पर भी इलमने बात करानी चाहिए ताकि उनको गौर फिक्र का मौका मिले गुरूप में बी काम हो सकते हं इसी तरह हम यह सब तक तालिब एलमेने ने सेख लिया जो है पड़ पे लिया आपने जबान वेस्पे लिया बैयाक्रिकार भी चाद हैं लिख बी सकते हैं अफ़से आहम चीजा है के आपके एतना जानने के बाद आपके अंदर क리ा थब्सीर होई क्या वाकिए आप पनी जबान में अपने तो उसके बारे में इससे तालिबी इल्मों के रिएटिविटी बढ़ाने का भी एक मकसद है कि हम किस तरह अगने तकलीकियत या क्रियोटिव बढ़ा सकते हैं तो तालिबी इल्मों से यह कहा जा सकता है कि भई अपने बारे मिल पारा गिडार लिकिए अपनी जिन्दगी के लिकिए यह भी कहा जा सकता है कि आपने हाली किया भी सिर्फ एक किताब का कुछ इस्सा पड़ा उनकी पूरी जिन्दगी को सरसेद की पूरी जिन्दगी के पढ़ने के लिए हायत जावत हासिल करके उसके आपको मजद और पढ़िए या हाली ने जो और सवाने अम्रिया लिखी है जो है जैसे है यादगार ऐ अगर आपको समाने उम्रिक पढ़ने का शोग करुछ तो उसको भी देखे आव उसको भी निकाल के पड़े जो है या दोसरे बड़े आओं लोगों के सरसेद्गा अधिम शक्सियत बड़ी शक्षियत रही बड़ी शक्सियत ने दोसर प्रफिल्ड के शाबते भी वह अपने आपको पड़ सकते हैं निकाल के किताब पड़ सकते हैं और अपना मुतालब वो जादा जादा वसी करें काने मतलब यह हैं कि उनको जबान तो वो सीख तुके हैं उपड़ लेकिन जबान को मजईद कैसे जिला बख्षी जाए कैसे उस कर पाएं यहां पर मुसकान जी ने प्रशन पूछा है असर यहां पर इस पार्ट से भाशा की किस स्किल को एन्हांस कर सकते हैं अच्छा ने कि भाशा की चार स्किल जो है सुनना बोलना पढ़ना लिखना लेकिन यह तो आट मीं जमान तक बहुत चलता है कोई बीश्किल ज कुछी भी फैरा गिराफ को किताब को मदमून को आइटिकल को पढ़ने के लिए हमारी स्किल क्या है हम सही तरीके से पढ़ रहे हैं कि ने पढ़ ले हैं उसके पंक्शिशन के साथ हम अधा करने की नहीं कर रहे हैं कहा रुकना है कहा नहीं रुकना है बहुत रवानी के पढ़ने औ लिखने की महारतों पर जादा तवज्व हैं सुनना बोलना तो हम बच्पन से करते हैं इतने बात्चे भी हम उद्धे थे हम सुन रहे हैं माभाब की बात तो बच्पन से चाला है आप भी जा रही है लेकिन वह में ना सिर्फ पढ़ने की बलकि जादा जादा लिखने की स्किल पे कि हम खुद कोई ऐसी किताब जिसकें कोई मदमून लिख सकें अपने खैलात का इजार कर सकें तो यहां पढ़ने की स्किल पर यह और उससे जादा आहम जो है लिखने की महारत लिखने की स्किल पर जादा फोकस करने की ज उन्होंने ये दो एक्जाम्पल्स दिये हैं सवाने में पार्ट में होगा कहीं और एक है सलायते रिवाद अच्छा मेभी आम प्रेनाउंसिंग रहा लेकिन चुक्कि कुछ अफाद ऐसे होते हैं जो पहले इस्तमाल होते हैं तो वक्त के साथ साथ बहुत सारी लद्याग डिक इस से बात की जाएं उसे मुछाटब कहते हैं जिससे हम बात चुक कर रहे हम उसकी अपनी दहनी इस्तदात की हैं यह हम कुछ लिए कर रहे हैं ओर चारों चारों तरी हो नि को ऑर करते हम परते हैं तो यह मलक को जाए गा इसके मुलक फृश्पड़़ कंटिं इसकी जमा बनाया गए लाइ दिए उब मैं, मलक, मलक, मालक यह जो जरी जरते एक पर दख जह रहीयों के दो बहुत दिल्चाथ यह तो आज, के सेशन में हमने बात की सर सेद एहमद खा के बच्पन उन से रूबरू हुए हम और इन सारी मालूमात के लिए सर आपकर शुक्रिया बहुत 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 शुक्रिया आपकर और अगली सेशन में हम बात करेंगे human nutrition पर तो बने रहे हमारे साथ हाजिर होते हैं छोटे से ब्र